हे दोस्तों नमस्कार। दोस्तों अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को दोस्तों सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों के लिए बहुत ही ज़बरदस्त नई भर्ती लेकर आ चुका हूँ। हिमाचल प्रदेश एसएससी की तरफ से एक हज़ार छः सौ सैंतालीस पदों पर नई भर्ती दोस्तों आ चुकी है। बिल्कुल दोस्तों फुल नोटिफिकेशन आ चुका है। आपको बता दें हिमाचल प्रदेश एसएससी की तरफ से pharmacist, junior engineer, laboratory technician, lab technician, group D conductor, इसके अलावा बहुत सारे पोजीशन पर ज़बरदस्त नई नोटिफिकेशन आ चुकी है। एक हज़ार छः सौ सैंतालीस पदों पर दोस्तों ये भर्ती जो है निकाली गई है, जिसका आप लोग नोटिफिकेशन यहाँ पे देख सकते हो। तो दोस्तों आपको बता दें आप लोग उनतीस अक्टूबर दो हज़ार बाईस तक जो है फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों इस वीडियो में कैसे नोटिफिकेशन को डाउनलोड करना है, कैसे फॉर्म को अप्लाई करना है, क्वालिफिकेशन क्या होगी, जॉब लोकेशन क्या है, सैलरी कितनी मिलेगी, फॉर्म को कैसे अप्लाई करना है, अप्लीकेशन फीस कितनी लगेगी, कौन कौन से पोजीशन है, कितनी सैलरियाँ मिलेंगी, कितनी पोजीशन पर कौन से डिपार्टमेंट है, ए टू जेड सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में देने वाले हैं। तो दोस्तों हिमाचल प्रदेश एसएससी की तरफ से एक हज़ार छः सौ सैंतालीस पदों पर नोटिफिकेशन आ चुका है। तो चलिए आपको लेके चलते हैं सबसे पहले दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुका है। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस वेबसाइट पर आ सकते हो। यहाँ पे देखिए Himachal Pradesh staff selection commission यानी कि हिमाचल प्रदेश एसएससी का दोस्तों ऑफिशियल वेबसाइट है, जिसमें नोटिफिकेशंस का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है। नोटिफिकेशंस में नीचे आओगे तो देख सकते हो advertisement number thirty eight five oblique twenty twenty two, date चौबीस सितंबर 2022 और 26 सितंबर 2022 को दोस्तों यह फुल नोटिफिकेशन जो है ऑफिशियली वेबसाइट पर दोस्तों पब्लिश किया गया है। नोटिफिकेशन डेट जो है 24 सितंबर है, नोटिफिकेशन नंबर दिया गया है thirty eight five oblique twenty twenty two. बाकी यहाँ पे छब्बीस सितंबर 2022 को इस ऑफिशियल वेबसाइट पर दोस्तों फुल नोटिफिकेशन पब्लिश किया गया है। तो नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप लोग जो है दोस्तों यहाँ पे क्या करिए, फुल नोटिफिकेशन को दोस्तों डाउनलोड कर सकते हो। तो चलिए हम लोग जो है दोस्तों नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर ले, डाउनलोड कर लेते हैं। और आपको फिर मैं बोल रहा हूँ कि इस ऑफिशियली वेबसाइट पर दोस्तों जैसे आप लोग इस वेबसाइट पर आओगे तो आप लोग जो है डायरेक्ट जो है दूसरे नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके फुल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लो। तो देखिए दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने जो है नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है, नोटिफिकेशन डाउनलोड हो चुका है। Himachal Pradesh staff selection commission, Hamirpur district, Hamirpur Himachal Pradesh one double seven double zero one ये पिन कोड है। पूरा एड्रेस नोटिफिकेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है। चौबीस सितंबर दो हज़ार का डेट मेंशन किया गया है और ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक यहाँ पे दिया गया है। नीचे देखोगे तो ओ आर ए यानी कि ऑनलाइन रिक्रूटमेंट एप्लीकेशन 30 सितंबर से आप लोग स्टार्ट कर सकते हो, यानी कि 30 सितंबर से आप लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। और दोस्तों आप लोग जो है उनतीस अक्टूबर 2022 रात को 12 बजे तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो 30 सितंबर 2022 से आप लोग फॉर्म को भर सकते हो। 30 सितंबर को आप लोगों का लिंक एक्टिवेट होगा और 30 सितंबर से लेकर उनतीस अक्टूबर तक दोस्तों आप लोग फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। बाकी नीचे आप लोग आओगे तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दिया गया है। सब इंस्पेक्टर पुलिस के लिए जो है, जो एज क्राइटेरिया है 21 से लेकर 26 ईयर्स दिया गया है। बाकी सभी पोजीशन के लिए 18 से लेकर 45 ईयर्स यहाँ पे दोस्तों एज क्राइटेरिया जो है मेंशन किया गया है। बाकी एक जनवरी 2022 को दोस्तों आप लोगों की जो एज है काउंट किया जाएगा। नीचे आओगे तो यहाँ पे और भी बहुत सारी इन्फॉर्मेशन दिया गया है, आप लोग इसे दोस्तों देख सकते हो। नीचे आओगे तो आपके देखिएगा पोजीशन दिए गए हैं जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पे आपका पोस्ट दिया गया है, नेम ऑफ डिपार्टमेंट दिया गया है और यहाँ पे पे स्केल के बारे में दिया गया है और किस टाइप्स की यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं उसकी जानकारी है और पोस्ट कोड यहाँ पे दिया गया है और नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पे दिया गया है। टोटल यहाँ पे कितनी वैकेंसियाँ हैं इस डिपार्टमेंट में, इस पोस्ट में, इसकी भी दोस्तों इन्फॉर्मेशन मेंशन की गई है। तो देखिए बहुत सारे यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसकी चर्चा करेंगे। बाकी आप लोग एक एक करके देख लेना। असिस्टेंट मैनेजर सिविल की यहाँ पे दो वैकेंसियाँ हैं, दोनों दोस्तों जनरल यूआर कैटेगरी में है और 1013 इसका पोस्ट कोड है। बाकी किस से यहाँ पे देखिए Ropeway and rapid transport system development corporation RTDC में दोस्तों देखिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर असिस्टेंट मैनेजर की यहाँ पे वैकेंसी है, जिसमें अड़तीस सौ रुपये ग्रेड पे आपको मिलने वाली है। बाकी दो वैकेंसियाँ हैं, बहुत सारे पोजीशन है, आप लोग देखिए नंबर थर्ड है, number four assistant manager electrical की है, असिस्टेंट लाइब्रेरियन पॉलिटेक्निक की यहाँ पे नंबर फाइव है, दो वैकेंसी है। इसमें दोस्तों आप लोग देखोगे 1015 पोस्ट कोड है। लेबोरेटरी टेक्नीशियन की यहाँ पे वैकेंसी है और दोस्तों लेबोरेटरी टेक्नीशियन में देखिए 1016 पोस्ट कोड है और एक वैकेंसी जनरल के लिए है, एक वैकेंसी ईडब्ल्यूएस के लिए, दो वैकेंसियाँ हैं और इसमें पंद्रह हज़ार तीन सौ साठ रुपये आपको बिल्कुल फिक्स कंट्रैक्चुअल सैलरी मिलने वाली है। लेबोरेटरी असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसी है, छः वैकेंसियाँ हैं, इसमें बारह हज़ार एक सौ बीस रुपये आपको संविदा पर सैलरी मिलने वाली है। असिस्टेंट टेक्निकल ऑफिसर की यहाँ पे वैकेंसी है, यहाँ पे दोस्तों एच पी एम सी में वैकेंसी है और तीन वैकेंसियाँ हैं, छत्तीस सौ रुपये ग्रेड पे आपको दोस्तों मिलने वाली है। फोरमैन की यहाँ पे वैकेंसी है, एक वैकेंसी है दोस्तों। और टेस्टर यहाँ पे देखिए टेस्टर की यहाँ पे वैकेंसी है, एक वैकेंसी है और अट्ठाईस रुपये दोस्तों आपकी ग्रेड पे जो है होने वाली। इसी तरह से बहुत सारे पोजीशन है। जूनियर इंजीनियर सिविल की यहाँ पे दो वैकेंसी है, इसमें Thirty eight hundred grade pay मिलने वाली है, अड़तीस रुपये ग्रेड पे है। ऑडिटर की यहाँ पे ऑडिटर पंचायत की यहाँ पे वैकेंसी है, एक वैकेंसी है। और फूड सेफ्टी ऑफिसर की यहाँ पे दोस्तों पाँच वैकेंसियाँ, आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की यहाँ पे फोर्टी वन वैकेंसी है। तो फार्मासिस्ट के लिए देखिए फोर्टी वन वैकेंसी है और फार्मासिस्ट में आयुर्वेदिक फार्मासिस्ट की वैकेंसी कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसी दी गई है। एक हज़ार पच्चीस कोड यहाँ पे इसका पोस्ट कोड है और थ्री थाउजेंड यहाँ पे इसका जीपी है, ग्रेड पे है। बाकी नीचे आओगे तो जूनियर ऑफिस असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं, टोटल यहाँ पे आठ वैकेंसियाँ हैं, जिसमें नीचे आओगे तो जूनियर स्केल स्टेनोग्राफर की यहाँ पे तीन वैकेंसियाँ हैं, जूनियर इंजीनियर सिविल की यहाँ पे एक वैकेंसी है। इसके बाद दोस्तों नीचे आओगे तो कंडक्टर की यहाँ पे 360 वैकेंसी है, सबसे ज़्यादा vacancy Himachal road transport corporation में। जी हाँ, H R T C, H R T C में दोस्तों बता दें तो देखिए कंडक्टर की यहाँ पे जो है 360 वैकेंसियाँ रखी गई हैं और 360 वैकेंसी में आप लोग देखिए कैटेगरी वाइज यहाँ पे वैकेंसियाँ रखी गई हैं। 1031 इसका पोस्ट कोड कंडक्टर का दिया गया है। इसी तरह से असिस्टेंट प्रो, असिस्टेंट प्रोग्रामर की तीन वैकेंसी और ऑपरेशन सेंटर की यहाँ पे वैकेंसियाँ और मैनुअल असिस्टेंट की यहाँ पे वैकेंसी, असिस्टेंट एक्शन रिकॉर्डर की यहाँ पे वैकेंसियाँ हैं। और इसी तरह से आप लोग नीचे आओगे तो देखिए दोस्तों बहुत सारे यहाँ पे पोजीशन है, एक एक करके आप लोग सभी को चेक कर लेना, बहुत सारे यहाँ पे हैं। और अगर हम बात करते हैं तो 56 यहाँ पे जो है पोजीशंस, 57, 58 और नीचे आओगे तो यहाँ पे आप लोग देखिए सब, एक मिनट, यहाँ पे आप लोग देखोगे दोस्तों तो 68 नंबर जूनियर इंजीनियर की वैकेंसियाँ हैं, 78 वैकेंसी है। और यहाँ पे देखिए नीचे आओगे तो एक बार मैं देख लेता हूँ, जूनियर बेसिक टीचर की यहाँ पे वैकेंसी है। और जूनियर बेसिक टीचर की अगर हम बात करते हैं टोटल, टोटल 467 वैकेंसियाँ हैं। तो ये देख सकते हो आप लोग दोस्तों, जूनियर बेसिक टीचर की यहाँ पे वैकेंसियाँ, सब फायर ऑफिसर की ten vacancy, operation theatre assistant की यहाँ पे 162 वैकेंसी है। बाकी आप लोग चेक कर लेना क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा अगर मैं सभी पोजीशन को कवर करूँगा। बाकी आप लोग नीचे आओगे तो अब मैं बात करूँगा 79 अलग अलग पोजीशन पर अलग अलग डिपार्टमेंट में दोस्तों वैकेंसियाँ एक हज़ार छः सौ सैंतालीस पदों पर निकाली गई हैं। इसे आप लोग दोस्तों अच्छे से चेक कर लेना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। रेडियोग्राफर की यहाँ पे एक वैकेंसियाँ, लेबोरेटरी असिस्टेंट है, इसी तरीके से सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस में वैकेंसियाँ हैं। तो अब यहाँ पे क्वालिफिकेशन दिया गया है, आप लोग क्वालिफिकेशन दोस्तों नीचे चेक कर लो, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्वालिफिकेशन। जूनियर इंजीनियर सिविल में दोस्तों अगर आपने सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा कर रखा है या बीटेक कर रखा है, साथ ही मोस्ट इंपॉर्टेंट है अगर आपने हिमाचल प्रदेश से, हिमाचल प्रदेश बोर्ड से दसवीं पास कर रखा है, बारहवीं पास कर रखा है, तभी आप लोग दोस्तों फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो हिमाचल प्रदेश से अगर आपने दसवीं पास कर रखा है, बारहवीं पास कर रखा है, तभी आप लोग दोस्तों हिमाचल प्रदेश के जो दूसरे स्टेट वाले हैं फॉर्म को अप्लाई करेंगे। तो यहाँ पे इस फॉर्म में दोस्तों हिमाचल प्रदेश वाले ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। अगर यूपी वाले अप्लाई करेंगे तो अगर आपने हिमाचल प्रदेश बोर्ड से दसवीं पास कर रखा, बारहवीं पास कर रखा है, तो दूसरे स्टेट वाले भी दोस्तों फॉर्म को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। बाकी नीचे आइएगा, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन है, सिलेबस के बारे में भी इंफॉर्मेशन दिया गया है और 40 पेज का दोस्तों पीडीएफ है। बाकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन आप लोग देख लो, ये क्वालिफिकेशन की सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दोस्तों मेंशन किया गया है। आप लोग देखिए आपके सामने क्वालिफिकेशन की सारी इन्फॉर्मेशन मेंशन किया गया है। बाकी जनरल कैटेगरी ईडब्ल्यूएस के लिए तीन सौ साठ रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाला है। इसके अलावा S C Himachal Pradesh, S T Himachal Pradesh, O B C और S C S T O B C के लिए एक सौ बीस रुपये का एप्लीकेशन फ़ीस यहाँ पे लगने वाला है। बाकी जो हिमाचल प्रदेश के फीमेल कैंडिडेट हैं, जो एक सर्विसमैन है, हिमाचल प्रदेश की जो महिलाएं हैं, ऑल कैटेगरी के लिए नो फीस, यानी कि ऑनलाइन बिल्कुल फ्री है, कोई फीस यहाँ पे नहीं लग रही है। जो हिमाचल प्रदेश की महिलाएं हैं उनके लिए हम बात कर रहे हैं। बाकी ऑनलाइन पेमेंट आप लोग कर सकते हो, credit card, debit card, net banking के थ्रू आप लोग दोस्तों यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो। बाकी पेमेंट में कोई प्रॉब्लम हो रही है, फॉर्म भरते वक्त कोई प्रॉब्लम हो रही है, तो आप लोग यहाँ पे कॉन्टैक्ट फ़ोन नंबर दिया गया है, टोल फ्री नंबर दिया गया है, ईमेल आईडी दिया गया है, आप लोग इनसे दोस्तों संपर्क कर सकते हो। बाकी उनतीस अक्टूबर 2022 से दोस्तों आप लोग यहाँ पे फॉर्म को जो है अप्लाई जरूर करिए। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है, एक हज़ार छः सौ सैंतालीस पदों पर हिमाचल प्रदेश एसएससी में वैकेंसी आ चुकी है और इसमें दोस्तों हिमाचल प्रदेश वाले ही फॉर्म को अप्लाई करेंगे। बाकी मैंने एज क्राइटेरिया के बारे में, सैलरी के बारे में, पोजीशन के बारे में, एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में और ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके वेबसाइट पर जाके नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लो। धन्यवाद।